Hello friends, welcome back to my channel smile openly with doctor Poonam. अगर हमारे शरीर में सबसे पहला जो इम्प्रेशन किसी चीज़ से पड़ता है, कोई भी हमें देखता है तो सबसे पहले हमारे चेहरे को देखता है, हमारी आंखों को देखता है। अगर हमारे चेहरे पे कोई दाग धब्बा या कुछ भी पिगमेंटेशन, कुछ भी झुर्रियाँ वगैरह कुछ भी होता है तो वो हमें खुद को ही अच्छा नहीं लगता कि हम चाहते हैं कि हमारा चेहरा एकदम फ्लॉलेस हो, सुंदर हो। और इसी में आती है हमारी आंखें। अगर हमारी आंखों के नीचे काले घेरे हो जाते हैं, अगर हमारा पूरा चेहरा एकदम क्लीन है लेकिन आंखों के नीचे काले घेरे हैं तो भी वो दिखने में अच्छा नहीं लगता है। तो हर इंसान जिसके डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है वो यही चाहता है कि कैसे करके ये एकदम इनसे मुझे छुट्टी मिल जाए, ये एकदम ठीक हो जाए। तो हमारा वीडियो इसी टॉपिक पे है कि घर की ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं, क्योंकि हम नॉर्मली बहुत सारे क्रीमें लगाते हैं हमारे डार्क सर्कल को दूर करने के लिए, फिर भी उनका इतना अच्छा इफ़ेक्ट नहीं आता है। और कॉस्मेटिक क्रीमों से जो क्रीम्स वगैरह होते हैं उनसे हमारे चेहरे की स्किन है उस पर भी दुष्प्रभाव पड़ता है, नहीं उस वो भी उस उसमें भी नुकसान होता है। तो हम लोग सिर्फ घर की कुछ चीज़ें जो घरेलू नुस्खे हैं उनके थ्रू हमारी आंखों के डार्क सर्कल को एकदम, अगर आप इन नुस्खों को अपनाते हो तो वन वीक के अंदर आपके डार्क सर्कल जड़ से ख़त्म हो जाएगा, एकदम क्लीन हो जाएगा आपका चेहरा। तो ये नुस्खे आप ज़रूर आजमा के देखिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलेगा ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अब शुरू करते हैं आज का टॉपिक, चेहरे के आंखों के नीचे डार्क सर्कल होना। इसके बहुत सारे रीज़न हैं। अगर हम प्रॉपर स्लीप मतलब प्रॉपर नींद नहीं ले पाते हैं तो भी हमारे आंखों के नीचे डार्क सर्कल हो जाते हैं। अगर स्ट्रेस ज़्यादा ले रहे हो तो भी आंखों के नीचे डार्क सर्कल हो जाते हैं। स्किन में कोई इन्फेक्शन हो गया या सन से डैमेज हो जाती है, यानी जो सूर्य की किरणें हैं उनकी वजह से भी हमारे आंखों के नीचे डार्क सर्कल हो जाते हैं। विटामिन की कमी की वजह से भी आंखों के नीचे बहुत सारे रीजन्स होते हैं आंखों के नीचे डार्क सर्कल होने का। लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ घरेलू नुस्खों के बारे में जानेंगे जो हमारे आंखों के काले घेरे को एकदम क्लीन कर सके। उनमें सबसे पहला है और बहुत ही इफेक्टिव है, वो है कच्चा दूध। आपको कच्चा दूध लेना है, कोई भी ब्रांड का कुछ भी कोई भी दूध चलेगा। अगर आपको नेचुरल गाय का दूध मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं मिलता है तो आप नॉर्मल कोई भी दूध लीजिए, कच्चा दूध लीजिए। और कॉटन आप चाहे तो कॉटन पैड्स आते हैं राउंड कलर के, आप वो ख़रीद सकते हो। अगर वो नहीं है तो आप नॉर्मल कॉटन लीजिए और, और कॉटन से अपने आंखों के जो काले घेरे हैं वहाँ पे अप्लाई कीजिए। आपको क्या करना है, कॉटन या फिर जो कॉटन पैड है उनको दूध के अंदर डिप करना है और उसके बाद वो डिप किए अच्छे से डिप कर लेना है। डिप किए हुए को कुछ देर के लिए मतलब फ्रीज में रख दीजिए और एकदम जब ठंडा हो जाए तब आपको जब टाइम मिले, मैं ये नहीं बोलूँगी कि आपको मतलब उसी टाइम लगाना है, ऐसा कुछ नहीं है। जब आपको टाइम मिले तब आप उसको अपने आंखों के नीचे लगा के कम से कम 20 मिनट तक रेस्ट करना है।
उनको फ्रिज में, फ्रिज से निकाल के फिर एकदम ठंडा ठंडा जो होएगा ना, उस कम से कम आपको 15 से 20 मिनट एज इट इज़ वैसे ही लगा के छोड़ना है और आराम से रिलैक्स कीजिए, रेस्ट कीजिए। ऐसा अगर आप रेगुलर करते हो, एक वीक के अंदर आपके आंखों के नीचे के काले डार्क मतलब जो काले घेरे हैं वो कम हो जाएंगे और धीरे धीरे एकदम मिट जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। तो ये आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके अलावा है नारियल का तेल, हर घर में अवेलेबल होता है। अगर आपको नेचुरल ऑयल मिल जाए ऑर्गेनिक तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो नारियल का तेल मार्केट में अवेलेबल होता है, आप ले आइए। उसके अंदर थोड़ा सा आपको एलोवेरा जेल डालना है। एलोवेरा जेल और नारियल के तेल को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर अपने आंखों के जो डार्क सर्कल वहाँ पर सर्कुलर मौसम में सर्कुलर मोशन में कम से कम पाँच से दस मिनट मसाज करनी है और उसके बाद उसको लगा के एज इट इज़ बीस से पच्चीस मिनट वैसे का वैसे छोड़ दीजिए। और ऐसा आपको रात के समय में करो तो ज़्यादा बेटर है और आप ओवरनाइट उसको लगा के भी रख सकते हो। अगर आप दिन में करते हो तो 20 मिनट मिनिमम लगा के रखना है, उसके बाद आप उसको वॉश कर सकते हो। लेकिन अगर आप इसको रात के समय में लगाते हो तो आपको क्या करना है, ओवरनाइट एज इट इज़ ऐसे ही पड़ा रहने दो, सुबह उठने के बाद उसको वॉश कीजिए। इससे आपका जो डार्क सर्कल है वो कुछ ही दिनों में एकदम आपके गायब हो जाएंगे, मतलब वन वीक के अंदर आपके एकदम ठीक हो जाएंगे। इसके अलावा क्या है, आपको क्या करना है, आलू लेना है। आलू के साथ आपको ये एक घर में हर घर की रेसिपी है, हर घर में आलू है वो हर घर में रहता है। तो आपको आलू लेना है और आलू के साथ आपको खीरा, आलू को भी कद्दूकस करना है और खीरे को भी कद्दूकस करना है। इनको अच्छा सा कद्दूकस करके उनको दोनों को मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद आप उसमें एलोवेरा जेल डालिए, एक चम्मच हल्का सा एलोवेरा जेल डालिए। एलोवेरा जेल के साथ थोड़ा सा आप हनी मिलाइए, यानी कि शहद, उसके अंदर मिक्स करके एक पेस्ट बना लीजिए। फेस पैक जैसे लगाते हैं वैसे एक पैक बना लीजिए। उसके बाद अपने काले घेरों के ऊपर अप्लाई कीजिए और कम से कम 15 से 20 मिनट छोड़ दीजिए। ऐसा अगर आप करते हो तो कुछ ही दिनों में, मतलब दो या तीन दिन में आप नोटिस करोगे कि आपके आंखों के नीचे के काले घेरे एकदम गायब हो गए हैं। इसके अलावा क्या है कि बहुत सारे लोगों को ऐसे पैक है वो अनकंफर्टेबल लगता है, उनको अगर अच्छा नहीं लगे तो आपको क्या करना है, जो कद्दूकस किए कद्दूकस किया हुआ आलू और जो खीरा है उनको छान लेना है और उनका जो जूस है उसके अंदर थोड़ा सा एलोवेरा जेल और थोड़ा सा हनी मिला के उसको मिक्स करके उसको भी आप कॉटन की मदद से अप्लाई कर सकते हो और उसको 10 से 15 मिनट लगा के छोड़ दीजिए। उससे भी आपके काले घेरे हैं वो ठीक होते हैं, क्योंकि इन दोनों ही ये जो पैक बताया है मैंने अप्लाई करने के लिए, इन दोनों का सेम बेनिफिट रहता है। आप चाहे चाहे तो छान के कर सकते हो और आप चाहे तो बिना छाने कर सकते हो। तो ये आप ज़रूर अप्लाई कीजिए। इसके अलावा आप नॉर्मली अपने चेहरे पे नारियल का तेल है वो रात को सोने से पहले अच्छे से पूरे चेहरे पे मसाज करके सोए। इससे अगर आपके दाग धब्बे हैं वो भी ख़त्म होते हैं और साथ ही काले घेरे भी एकदम ठीक हो जाते हैं।
इन सब के अलावा आप एलोवेरा जो जेल होता है, फ्रेश एलोवेरा घर में मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मिलता है तो आप एलोवेरा जेल लाइए और एलोवेरा जेल को ओनली सिर्फ एलोवेरा जेल को भी अपने आप अपने मतलब डार्क सर्कल है उस पर अप्लाई करके 15 से 20 मिनट ऐसे लगा के रख लीजिए। इससे भी धीरे धीरे आपके जो डार्क सर्कल है वो दूर होते हैं। इसके अलावा आप गुलाब जल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। गुलाब जल को भी कॉटन की मदद से आप अपने चेहरे की जो डार्क सर्कल वहाँ पर अप्लाई कीजिए। रेगुलरली अप्लाई करने वाली चीज़ें हैं जिनको जिनसे आप अपने मतलब अगर आपके हल्के डार्क सर्कल है वो भी आपके कम हो जाएंगे। तो ये तो है डार्क सर्कल को ठीक करने के उपाय। अब आप इनसे बचने के लिए क्या करें, कहीं पे भी जाते हो तो सनलाइट, डायरेक्ट सनलाइट अपने चेहरे पे मत आने दीजिए। कुछ भी आप कवर करके अपने जाइए और साथ ही ये जो सनस्क्रीन लोशन है कम से वो ज़रूर अप्लाई कीजिए और साथ ही आप अम्ब्रेला यूज़ कीजिए। अगर आप कहीं जा रहे हो तो अम्ब्रेला कीजिए ताकि आपके डायरेक्ट सनलाइट आपकी आंखों पे न पड़े। तो सबके अलावा आप प्रॉपर स्लीप मतलब प्रॉपर तरीके से नींद लीजिए। सात से छः से सात घंटे जो प्रॉपर नींद होती है वो आप ज़रूर लीजिए। साथ ही डाइट में हेल्दी डाइट इस्तेमाल कीजिए, मतलब विटामिन से भरपूर जो डाइट होती है जैसे कि green veggies, green leafy vegetables, वो अपने सैलेड में या अपने डाइट में इस्तेमाल कीजिए। और ये कुछ चीज़ें हैं छोटी छोटी जिनका अगर आप ध्यान रखोगे तो आपके डार्क सर्कल की प्रॉब्लम नहीं होएगी। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.